गली मोहल्ले की लड़ाई में गली को रणभूमि में बदलते हुए देखा है, जहां कोई रूल्स नहीं होते, लेकिन रियलिटी शो में रूल्स होने के बावजूद रूल्स को तोड़कर रियलिटी शो को रणभूमि में बदलना अलग है, जिसे स्पेशल केस का भी दर्जा दे दिया है। नमस्कार, मैं गीत स्वागत करती हूं आपका we yuva पर चर्चा में। Bigg Boss O T T season three के एपिसोड में Armaan Malik ने विशाल पांडे को मारा थप्पड़। जी हां, नेशनल टेलीविजन के एक रियलिटी शो में एक इन्फ्लुएंसर ने मारा दूसरे इन्फ्लुएंसर को थप्पड़। रीजन ये था कि विशाल पांडे ने Armaan Malik को बोला कि उनकी बीवी Kritika Malik सुंदर दिखती हैं, जिससे Armaan Malik को लगा कि विशाल पांडे की कृतिका के ऊपर गंदी नजर है, जबकि ऐसा कुछ नहीं था। विशाल पांडे ने बोला कि वो तो सिर्फ अपनी भाभी की तारीफ कर रहे थे कि वो सच में सुंदर हैं। Bigg Boss के इस एपिसोड में हुई वारदात को देख लोगों के बीच और सोशल मीडिया पर सनसनी फैल गई है। विशाल पांडे की बोली हुई बात पर कुछ लोग उनके अगेंस्ट हैं और कुछ लोग उनके सपोर्ट में खड़े नजर आ रहे हैं। विशाल पांडे की बोली हुई बात पर Payal Malik ने भी जवाब दिया। Payal Malik ने Bigg Boss के सेट पर आकर विशाल पांडे को खूब खरी खोटी सुनाई और बोली कि आप किसी की बीवी या किसी की मां के लिए ऐसा शब्द नहीं बोल सकते हैं, जिससे साफ जाहिर होता है कि विशाल पांडे के सब अगेंस्ट है। लेकिन विशाल पांडे के साथ हुए थप्पड़ कांड विशाल पांडे की फैमिली को मंजूर नहीं हुआ, जिसके अगेंस्ट में विशाल पांडे की फैमिली ने एक वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, जिसमें उनके माता-पिता और उनकी बहन Armaan Malik और Payal Malik को खूब खड़ी खोटी सुनाती हुई नजर आई। विशाल पांडे की माता-पिता अपनी वीडियो में रोते हुए नजर आए और ये बोलते हुए नजर आए कि जो भी उनके बेटे के साथ हुआ वो गलत हुआ, उनका बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जैसा उसे समझा जा रहा है। हम अपने बेटे को जानते हैं और हमारे बेटे के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। Armaan Malik को इसकी सजा मिलनी चाहिए और Armaan Malik को Bigg Boss के शो से निकाल देना चाहिए। वहीं विशाल पांडे की बहन नेहा ने Payal Malik की बोली हुई बातों पर बोला कि पायल जी, आप अपनी फैमिली को सपोर्ट करिए और मैं अपने भाई को सपोर्ट करूंगी, लेकिन आप किसी भी लड़के पर इस तरह के गलत आरोप नहीं लगा सकती हैं। और वहीं Armaan Malik के लिए बोले कि Armaan Malik की Katariya से फटती है, Armaan Malik को मेरे भाई से माफी मांगनी ही होगी और Bigg Boss को Armaan Malik को अपने घर से बेदखल करना होगा। इसी मुद्दे से जुड़े Bhavin Bhanushali ने अपने एक इंटरव्यू में बोला कि विशाल पांडे ने किसी भी गलत इंटेंशंस में या इंटेंशन से Kritika Malik के लिए कुछ नहीं बोला, कुछ गलत नहीं बोला है, ना उनकी कोई गलत इरादे थे, वो जस्ट Kritika Malik की तारीफ कर रहे थे। विशाल पांडे ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते हैं क्योंकि विशाल पांडे की खुद की भी बहनें हैं, तो वो और किसी लड़की के साथ ऐसा क्यों करेंगे या उसके बारे में कुछ गलत बोलेंगे। वहीं इसी से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आई जहां पर विशाल पांडे सना मकबूल और घर वालों के साथ बैठकर कुछ बातें कर रहे हैं, जहां पर Kritika Malik की खूबसूरती का मुद्दा उठा तो सबने उनकी खूबसूरती को एप्रिसिएशन देकर विशाल पांडे की बात में भी हामी भरी। सोशल मीडिया पर विशाल पांडे के फ्रेंड्स और फैंस उनका सपोर्ट करते हुए उनके लिए जस्टिस मांग रहे हैं, हैशटैग जस्टिस फॉर विशाल। अब देखना ये रहेगा कि बड़ी आंख वाले bigg boss विशाल को जस्टिस दिलवाते हैं या एक थप्पड़ से रूल ब्रेक करवाते हैं और नेशनल टेलीविजन पर एक रियलिटी शो पर वॉयलेंस को सपोर्ट करते हैं। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए we yuva channel पर।